शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। मंगलवार को दिग्रस शहर में 27 लोगों की रिपोर्ट corona पॉजिटिव आने की खबर का खुलासा हुआ, जिसमें 24 पॉजिटिव रिपोर्ट्स कॉलेज नगर से तो अन्य तीन शहर के निजी अस्पताल से है। ऐसे में तहसील के कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 55 पर जा पहुंचा है। दिग्रस तहसील में corona संक्रमण प्रादुर्भाव का चढ़ता उतरता ग्राफ तहसील वासियों को उलझन में डाल रहा है। बीते दिनों corona पॉजिटिव मरीजों के आंकड़ों में गिरावट के साथ ही पॉजिटिव से निगेटिव में तब्दील लोगों की संख्या में लगातार इजाफा देखा जा रहा था। ऐसा मालूम हो रहा था कि मानो corona संक्रमण का जाल अब कमजोर हो चुका है, लेकिन ऐसे में मंगलवार को शहर के कॉलेज नगर से 24 और एक निजी अस्पताल से तीन लोगों की corona रिपोर्ट पॉजिटिव आने से तहसील के विगत 28 पॉजिटिव मामले मिलाकर इस समय corona एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की कुल संख्या 55 पर पहुंच चुकी है। इस संदर्भ में जानकारी देते हुए कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने बताया कि कुछ दिन पहले दिग्रस तहसील और शहर के स्वैब के सैंपल यवतमाल भेजे गए थे, उनमें 27 पॉजिटिव रिपोर्ट सामने आई है। हालांकि मंगलवार को शहर से 70 के करीब स्वैब सैंपल के लिए गए थे, जिनको यवतमाल भेजा जा रहा है और उनकी जिनकी रिपोर्ट आने में अभी समय है। मालूम हो कि बीते कुछ दिनों से शहर के कोविड केयर सेंटर पर जारी रैपिड एंटीजन टेस्ट की प्रक्रिया बंद है। सूत्रों की माने तो विगत 4 अगस्त से अब तक लिए गए स्वैब सैंपल्स के नतीजे जांच प्रक्रिया के तहत रुके हुए थे, जिनमें से मंगलवार को हाथ आई रिपोर्ट्स में से 27 मामले पॉजिटिव आए हैं, जबकि इससे पहले दिग्रस तहसील में कुल एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 28 था, जो अब बढ़कर 55 हो चुका है। गौरतलब है कि वरिष्ठ अधिकारियों के आदेश से बीते दिनों शहर के कोविड केयर सेंटर में जारी रैपिड एंटीजन टेस्ट का काम रोक दिया गया है, जिस वजह से रिपोर्ट्स आने में समय लग रहा है। बहरहाल मंगलवार को 27 पॉजिटिव मामले उजागर होने से शहरवासियों की चिंता बढ़ गई है। ऐसे में जरूरी है कि शहरवासी डब्ल्यू एच ओ के दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन कर अपना और अपनों का ख्याल रखें, क्योंकि corona संक्रमण का खतरा अभी टला नहीं है। INBCN News के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।